Private parts में अगर बार बार खुजली आती है तो I am sure you must be feeling embarrassed, बहुत ही ज़्यादा शर्म आती होगी। लेकिन प्राइवेट पार्ट्स में बार बार खुजली आती ही क्यों है, इसके बारे में समझिए, एग्जैक्टली कॉज क्या है इसे फाइंड आउट करिए और अपने कॉज को पूरी तरह से क्योर करिए। इससे हमेशा के लिए एम्बेरसमेंट का कारण ही ख़त्म हो जाएगा। वजाइना में यानी कि औरतों के प्राइवेट पार्ट्स में खुजली होने के कई सारे कारण होते हैं। सबसे कॉमन कारण जो हम मेडिकल प्रैक्टिशनर्स रेगुलरली क्लिनिक में देखते हैं वो होता है यीस्ट इन्फेक्शन। यीस्ट यानी कि एक प्रकार का फंगस। इस फंगस इन्फेक्शन की वजह से वजाइना में बहुत ही ज़्यादा खुजली हो सकती है। ये खुजली बहुत तेज़ महसूस हो सकती है। इस खुजली की वजह से बहुत ज़्यादा एम्बेरसमेंट हो सकती है। अगर आपको फंगस इन्फेक्शन के बारे में यानी कि यीस्ट इन्फेक्शन के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए हो तो हमारा यीस्ट इन्फेक्शन इन वजाइना का वीडियो ज़रूर देखें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको fungus infection in vagina, yeast infection in vagina का वीडियो की लिंक ज़रूर मिलेगी। वजाइना में अगर फंगस इन्फेक्शन होता है तो वजाइना में से एक वाइट कलर का डिस्चार्ज निकल आता है। ये वाइट कलर का डिस्चार्ज बहुत ही ज़्यादा ऑफेंसिव यानी कि बहुत ही खराब बदबू वाला होता है। टिपिकली ये फंगस इन्फेक्शन में ही देखा जाता है। फंगस इन्फेक्शन में बहुत ही तेज़ इचिंग होती है। ओरल एंटी फंगल्स यानी कि एंटी फंगल्स की टैबलेट्स को कंज्यूम करके और एंटी फंगल्स की क्रीम को रेगुलरली लगा के आप वजाइना में होने वाला फंगल इन्फेक्शन पूरी तरह से क्योर कर सकते हैं। तो अगर आपको वजाइना में वाइट कलर की डिस्चार्ज हो रही हो, ऑफेंसिवनेस हो रही हो और बहुत तेज़ इचिंग हो रही हो तो अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलिए और एंटी फंगल ट्रीटमेंट एग्जैक्टली किस प्रकार की होनी चाहिए इसे समझे। अब वजाइना में अगर ड्राइनेस हो तो उसकी वजह से भी बहुत तेज़ इचिंग हो सकती है। ड्राइनेस मेनोपॉज के बाद बहुत ही कॉमनली देखा जाता है। जैसे जैसे एक औरत की उम्र बढ़ती है वैसे औरत मेनोपॉज से नज़दीक आ जाती है। मेनोपॉज में होने वाले कई सारे हार्मोनल चेंजेस की वजह से वजाइना में ड्राइनेस हो सकती है। एक्चुअली मेनोपॉज के बाद ईस्ट्रोजन की मात्रा वजाइना में बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, शरीर में ही कम हो जाती है। ईस्ट्रोजन वजाइना में हल्का सा मॉइस्चर मेंटेन के लिए ज़रूरी होता है। मेनोपॉज के बाद जब शरीर में ईस्ट्रोजन की मात्रा कम हो जाती है तब वजाइना में धीरे-धीरे कर ड्राइनेस डेवलप होने लगता है। इस ड्राइनेस की वजह से बहुत ही ज़्यादा इचिंग हो सकती है। टॉपिकल ईस्ट्रोजन की क्रीम्स को अगर वजाइना में अप्लाई किया जाए तो इस इचिंग को काफ़ी अच्छी तरह से टैकल किया जा सकता है। कुछ मॉइस्चराइजर्स भी होते हैं जो आप अपने प्राइवेट पार्ट्स पे लगा सकते हैं।
इन मॉइस्चराइजर्स को भी अगर आप अप्लाई करते हैं तो ड्राइनेस की वजह से होने वाला डिस्कम्फर्ट काफ़ी कम हो सकता है। अब वजाइना के बाहरी हिस्से में जो स्किन होती है वो हमारे नॉर्मल स्किन की तरह ही होती है, इसीलिए जो बीमारियां नॉर्मल स्किन को अफेक्ट कर सकती है वही बीमारियां वजाइना के स्किन को भी अफेक्ट कर सकती हैं। psoriasis, एक्जिमा, सेबोरिक डर्मेटाइटिस जैसी बीमारियां वजाइना की स्किन को अगर अफेक्ट कर जाए तो उनकी वजह से बहुत ही ज़्यादा डिस्कम्फर्ट और itching डेवलप हो सकती है। जी हाँ, psoriasis, एक्जिमा, सेबोरिक डर्मेटाइटिस ऐसी कंडीशंस, ऐसी स्किन की बीमारियां वजाइना में भी हो सकती है, जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा डिस्कम्फर्ट महसूस हो सकता है और itching महसूस होती है। psoriasis में और सेबोरिक डर्मेटाइटिस में दरअसल डैंड्रफ जैसा एक फ्लेकिंग होता है। सेबोरिक डर्मेटाइटिस में येलोइश कलर की डैंड्रफ निकलती है और psoriasis में व्हाइटिश कलर की। लेकिन वजाइना में सेबोरिक डर्मेटाइटिस और psoriasis एग्जैक्टली फ्लेकिंग के रूप में शायद प्रेजेंट ना करें। इसमें जो itching होती है वो ही उसका डायग्नोस्टिक फीचर बन जाती है। psoriasis, एक्जिमा, सेबोरिक डर्मेटाइटिस जैसे कंडीशंस को पूरी तरह से क्योर करने के लिए स्टेरॉइडल क्रीम्स का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन प्राइवेट पार्ट्स की स्किन काफ़ी पतली होती है, काफ़ी थिन होती है। इन थिन स्किन्स पे स्ट्रॉन्ग स्टेरॉइड्स को अप्लाई नहीं करना चाहिए। अगर आपको स्ट्रॉन्ग स्टेरॉइड क्रीम्स का सजेशन दिया गया है तो इन क्रीम्स को मॉइस्चराइजर के साथ डाइल्यूट करके ही लगाएं, क्योंकि स्टेरॉइड्स की वजह से स्किन और भी ज़्यादा पतली हो सकती है। ऑलरेडी पतली इस प्राइवेट पार्ट्स की स्किन पे अगर स्टेरॉइड्स को डायरेक्टली अप्लाई किया जाए तो ये स्किन और भी ज़्यादा पतली हो जाएगी। पतली स्किन में infections काफ़ी आसानी से हो सकते हैं। इस पतली स्किन को इन्फेक्शन से प्रोन ना करने के लिए स्टेरॉइड की क्रीम्स को मॉइस्चराइजर के साथ मिक्स करके ही प्राइवेट पार्ट्स पे लगाएं। बैक्टीरियल और वायरल यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की वजह से भी वल्वा में यानी कि फीमेल प्राइवेट पार्ट्स पे बहुत ज़्यादा itching महसूस हो सकती है। दरअसल बैक्टीरियल infections, वायरल infections की वजह से यूरिन पास करते समय बहुत ही ज़्यादा जलन होती है। इस जलन की वजह से प्राइवेट पार्ट्स में बहुत ज़्यादा itching हो सकती है। बैक्टीरियल या वायरल यूरिनरी ट्रैक्ट को पूरी तरह से एलिमिनेट करने के लिए, पूरी तरह से क्योर करने के लिए एंटीवायरल, antibiotic ट्रीटमेंट की जा सकती है। यूरिन में अगर जलन हो रही है तो पानी का इंटेक इम्प्रूव करके और यूरिन अल्कलाइनिंग एजेंट्स को कंज्यूम करके आप यूरिन में होने वाली बर्निंग को काफ़ी अच्छी तरह से टैकल कर सकते हैं। फीमेल हाइजीन के बारे में अगर आप सोचें तो कई सारे फैंसी प्रोडक्ट्स मार्केट में काफ़ी रेडिली अवेलेबल हैं, ये प्रोडक्ट्स मेंस्ट्रुअल हाइजीन से रिलेटेड हो सकते हैं। ये प्रोडक्ट्स फ्रेग्रेंस वाले हो सकते हैं। आजकल मेंस्ट्रुअल पैड्स भी फ्रेग्रेंस वाले अवेलेबल होते हैं। अगर रेगुलरली फ्रेग्रेंट चीज़ें, परफ्यूम वाली चीज़ों का इस्तेमाल किया जाए, फ्रेग्रेंट पैड्स का इस्तेमाल किया जाए या फिर अंडरगारमेंट्स को धोने के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग डिटर्जेंट का इस्तेमाल किया जाए, तो इन सब चीज़ों की वजह से भी वजाइना में itching डेवलप हो सकती है। Strong soaps, shower gels, bubble baths, इनकी वजह से भी वजाइना की स्किन इरिटेट हो सकती है और फाइनली itching डेवलप कर सकती है। वजाइना में नॉर्मल भी कुछ बैक्टीरियाज, कुछ फंगस मौजूद होते हैं। ये बैक्टीरियाज और फंगस अपने वजाइना के नॉर्मल फ्लोरा कंसिडर किए जाते हैं, लेकिन अगर किसी कारण की वजह से इनका बैलेंस ऊपर नीचे हो जाए तो वजाइना में किसी स्पेसिफिक बैक्टीरिया की ग्रोथ या किसी स्पेसिफिक फंगस की ग्रोथ बढ़ सकती है। जैसे यीस्ट इन्फेक्शन फंगस की ग्रोथ होने की वजह से, फंगस की ग्रोथ ज़्यादा होने की वजह से होता है, वैसे ही बैक्टीरियल वजाइनोसिस वजाइना में मौजूद नॉर्मल बैक्टीरियाज की ग्रोथ एबनॉर्मली हाई होने की वजह से हो सकता है। बैक्टीरियल वजाइनोसिस को ट्रीट करने के लिए कुछ एंटीबायोटिक्स की ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत पड़ सकती है। कुछ सेक्सुअली ट्रांसमिटेड infections होते हैं, जैसे कि chlamydia infections, trichomonas infections, gonorrhoea infections. इन infections की वजह से भी वजाइना में काफ़ी ज़्यादा itching महसूस हो सकती है। सेक्सुअली ट्रांसमिटेड infections से बचने के लिए सेफ सेक्स को फॉलो करें, सही तरीके का प्रोटेक्शन का इस्तेमाल करें। इन infections को पूरी तरह से क्योर करने के लिए एंटीबैक्टीरियल यानी कि antibiotic दवाइयों का इस्तेमाल किया जा सकता है। काफ़ी रेयर होता है, लेकिन वल्वा में भी कैंसर डेवलप हो सकता है। अगर वल्वा में कैंसर डेवलप होता है तो उसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा itching महसूस हो, सक, हो सकती है। Last but not the least, stress. जी हाँ, जैसे कई अलग-अलग प्रकार की बीमारियां स्ट्रेस से रिलेटेड होती है, वैसे ही vaginal itching, vaginal डिस्कम्फर्ट भी स्ट्रेस से रिलेटेड हो सकता है। तो अगर आपको वजाइना में itching हो रही है, लेकिन पहले कहे गए कोई भी कारण आपसे रिलेट नहीं हो रहे हैं, तो शायद आपकी itching स्ट्रेस से रिलेटेड है। स्ट्रेस को पूरी तरह से एलिमिनेट करके आप vaginal itching जैसी ही नहीं, लेकिन लाइफ में होने वाली कई सारी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से मिटा सकते हैं। तो स्ट्रेस ना लें। Thank you.